पार्सी मतलब ہے کہ یہ بہت باری ہے صحابی کے بارے میں لکھا اور لمبے چوڑے بڑے خوبصورت اور سر پر امامہ پہنتے تھے یعنی اتنے پیارے صحابی اور اتنے خوبصورت صحابی اور اصل ایران کے رہنے والے کہا کے رہنے والے ایران کے رہنے والے اور وہاں سے مدینہ غلام بن کر آئے تھے لیکن اللہ تعالی نے ان کو جو شکل اور صورت عطا فرمائی آہا لمبائی بھی تھی چوڑائی بھی تھی اور سر پر امامہ ہوتا گھوڑے گھوڑے ہوتے اور جب چلتے تھے نا راتے میں چلتے تھے تو کوئی نیا آنے والا کبھی کبھی کہتا تھا آہ اللہ کے رسول آگئے اللہ کے رسول آگئے جب ان کے قریب جاتے تھے اور کہتے تھے آپ محمد ہیں تو یہ رو کر کہتے تھے میں محمد نہیں میں محمد کا غلام ہوں میں محمد نہیں میں محمد کا غلام اور ہمارے نبی کا پتہ بتا دیتے تھے یعنی میرے دوستو حضرت سلمان فارسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ وجہت عطا فرمائی لیکن ایک قصہ صرف ان کا سنا دو بہت پیارا قصہ بھئی سب سنیں گے انشاءاللہ اس سے کہ اس قصے کے بعد ہمیں درود بھی پڑھنا اور سمجھنا ہے کہ ہمیں زندگی کو کیسے گدارنا بھئی عمل کریں گے انشاءاللہ تو یہ حضرت سلمان نام کہو ساتھ میں کہو حضرت سلمان حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں لکھا کہ جب مدینہ آئے تو غلام بن کر آئے ساتھ میں بولو مدینہ آئے تو لیکن تھے لمبے چوڑے ہٹے کٹے تھے غلام تھے اور کس کے غلام تھے ایک یہودی کے غلام تھے ساتھ میں کہو کس کے غلام تھے ایک یہودی کے غلام اب وہ یہودی کیا کرتا تھا یہودی کے ایک عادت تھی اس کے پاس بہت بڑی بڑی زمینیں بڑی پروپٹی بڑے باغ خجور کے باغ وہ پورا دن حضرت سلمان سے کام لیتا صبح سے لے کے دو پیڑ تک دو پیڑ سے لے کے شام تک شام سے لے کے رات تک بس حضرت سلمان کے پاس کام لیتا اور حضرت سلمان غلام تھے وہ کام کرتے تھے کلمہ پڑھاتا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یہودی کے غلام تھے اور یہودی کے بارے میں لکھا وہ دبلہ پتلا سا انسان تھا لیکن حضرت سلمان کے پاس پورا دن کام لیتا और जब रात का वक्त होता ना रात का वक्त शाम का वक्त होता तो सल्मान को कहता मेरे सामने बैठो चलो मेरे सामने बैठो अब हदद सल्मान फार्सी गुलाम थे वो सामने बैठ जाते जब सामने बैठ जाते तो ये यहुदी हमारे आका ताजदारे मदीना को गाली बकना शुरू कर देता इतनी गालिया बगता इतनी गालिया बगता इतनी गालिया बगता और इतना बुरा बुरा कहता हदर सल्मान फार्सी सबर करते सबर करते लेकिन मेरे दोस्तों सबर का भी पैमाना लबरेज हो जाता है सबर भी आदमी करते करते अखिर में वक्त आ जाता है अब एक मर्तबह ऐसा हुआ जाAlọ के बस यहोदी बेठा है और उसने अधर सलमान फार्सी को सामने बिठाया और मालوم ने क्या-क्या हमारे नभी के बारे में कहने लगा हदरते सलमान को घुस्ता आया भोलो हदरत सलमान को सात में बोलो नाधर सलमान को और ये घुसा भी वो था जो अल्ला को भी प्यारा लगता होगा भै लगता होगा निला अदर सल्मान फार्सी को घुसा आया बस खड़े हुए और एक तमाचा दिया एचा यहुदी को तमाचा दिया वो दुम्ला पत्ला और ये तो सल्मान का हाथ था बैस सल्मान का हाथ था लंबे चोड़े घटे घटे कलमे वाले अब जैसे मारा तो यहूदी दो घुलाटी खाके नीचे गिरा लेकिन नीचे गिरने के बाद उसने चिलाना शुरू किया पूरे महले में आवाद देना शुरू किया अरे आजाओ पूरे महले वाले आजाओ देखो देखो एक घुलाम है एक घुलाम है वो अपने आखा के उपर हाथ उठाता अब वो महला यहूदियों का महला तकरीबन चारसो पानसो यहूदी जमा हुए और सब ने मिलकर जो हदरत सल्मान को मारा मेरे प्यारों आज भी किताबों में लिखा के सर के बाल से लेकर पाउं के नाखुल तक हदरत सल्मान पूरे के पूरे जखमी हो गए मेरे प्यारों कैसा जखम होगा हैर सब मार वार कर चले गए रात का सन्ना का चाया है वो आखा भी चला गया वो सबके सब मार धार के चले गए हदरतِ सल्मान जमीन पर एए खून में लस्पत है इसी तरह कपड़े फटे हुए है हदरतِ सल्मान दीरे दीरे पाओं भी जखमी आद भी जखमी जिरते पड़ते रात का वक्त है हदरतِ सल्मान हमारे आका मुहम्मद रसूला सल्लाओ आलिए वैसल्म के हुजरे पर पहुँच गए दर्वादा खित खित आया मेरे दोस्तों वो मनजल कैसा मनजल होगा अल्ला के रसूल ने दर्वादा खुला क्या अल्ला के रसूल साल साल से मैं परेशान हो लिकन कभी मैं आपके पास नहीं आया लिकिन आद तो चारसो पानसो ने मिलकर बहुत मारा मुझे बहुत मारा आका किए प्रमाया सल्मान जहाएफ वापस चले जाओ आका से माफ़ी मांग लो इसलाम है मेरे प्यारो जाओ वापस चले जाओ और आका से अधर सल्मान ने का मैं वापस चला जाओ कहा जाओ तुम वो आका है तुम गुलाम हो और गुलाम के लिए जरूरी है कि आका की फर्मा बर्दारी करे जाओ जाकर अपने आका से माफी मांगो अदरत सल्माने दोस्तों अंदाज अलगा हो उस वक्त दिल पर क्याव गुदरती होगी हदरत सल्मान के लेकिन उटे उटे जब जाने लगे तो हमारे नभी ने फरमाए सल्मान जाने से पहले अभी जिब्राईल ने मुझे दो बाते बताई है कहो सुभान आल्ला अदरत सल्मान वो दोनों इनाम में तुझे दे देता मैं तुझे वो इनाम दे देता अदरत सल्मान ठेर गए मेरे दोस्तों कपड़े फटे होगी पूरे बदन से खुन बहता होगा हदरत सल्मान का पूरा बदन दुखता होगा लेकिन कहा कि मेरे प्यारे नभी क्या देना चाहते हो का अधी जिवराई ने मुझे आकर कहा अल्ला ने मुझे हुक्म दिया कि मैं कहे दू कि सल्मान आज से अल्ला ने फैसला कर लिया सल्मान मिन्नी वा अना मिन सल्मान ए सल्मान आज से तू मेरा बन गया मैं तेरा बन गया मेरे दोसो इससे बढ़कर क्या दौलत होगी हमारे आखा ताज़ाने मदीना ने वो राद के सन्नाटे में हदरत सल्मान से फरमाया सल्मान मिन्नी वा अना मिन सल्मान हमारे आखा ने फरमाया राद के सन्नाटे में हदरतِ سلمان लहु लुहान सख्मों से चुर रहे अल्ह के रशूल ने फर्माया अजल्ला ने फैसला कर दिया कयामब तक सल्माय तू मेरा रहेगा और मैं तेरा रहुँगा और दूसरी बात क्या बताई मालू बहुत अच्छी बात बताई अल्ला के रसूल ने फरमाया विए सल्मान वैस भी सूभान लॉख भी ने इंशाला बोलो ना बुलन दावासे को बोलो गे ना इस से के एक बात हुए दूसरी बात सुनो हमारे आका मुहम्मद ورسول اللہ ﷺ نے فرمایا سلمان قیامت τök آنے والا میرا اُمتی وہ جنت جنت مانگتا رہے گا قیامت تک آنے والا میرا اُمتی جنت جنت مانگتا رہے گا لیکن سلمان قیامت تک جنت سلمان کو مانگتی رہے گی فرمایا الجنت نو الى سلمان ہمارے نبی نے فرمایا पूरी दुन्या जन्नत को मांगेगी और जन्नत को पूछो तुझे क्या चाहिए तो जन्नत कहेगी मुझे सल्मान चाहिए हदर सल्मान फुरों जखमों से चूरते लेकिन जब ये दो बाते मिली ना कि अल्ला के रसुल ने का सल्मान में तेरा तू मेरा और जन्णती त्यज्वे मा, Chair attempted. प़रता मेरे फरमाते, मेरे पैदा करने वाले की कसम ऐसा लगा, मुझे किसी ने मारा हि नहीं के दे मेरे सारे जखवाश हिए हो गए है, मुझे किसी ने मारा नहीं Chryτά adverse SAL Mान के लिए भी ज़ल मेरे रोता रोता गया, इसलिए के वो एमान जो है या वो एमान मुझे हाथ उठाने पर मजबूर कर देता है नेकिन मेरे दोस्तों कुछ दिन गुदरे हैं सुनो कुछ दिन بलो ना साथ में बलो कुछ दिन एक दिन फिर वही मामला ओओ यहूदी बैटा आया अपने दोस्तों यारों के साथ बैटा आया सल्मान बिचारे सामने बैटे और यहूदी ने बक्रा शुरू किया बक्ता गया बक्ता गया बक्ता गया यहां तके कुछ ऐसी बात कह दी حضرت سلمان کو گوارہ نہ ہوا حضرت سلمان उसी तेश में उठे और फिर वो ही तमाचा मारा और वो यहुदी कलाबाजी खाता खाता जाके गिरा और गिर कर उसने वो ही काम किया सारे महले को जमा किया देखो देखो इसको गुलाम ए गुलाम यह हमारी रोटी पर पलता है यह हमारी अनाज को खाता है यह हमारी बनाई हुई जिन्दगी पर विहता है और यह देखो यह यह आका के उपर हाथ उठाता अब वो यह चार सो पान सो आया और जो सल्मान को मारा और सब रात के सर्नाटे में छोड़कर चले गए है हदर सल्मान कहां जाते अरे मेरे दोस्तों कहो ना सहरा है तो मदीने वाले का असरा है ना हदर सल्मान उठे पूरे जखमों से चूरे अफ्मे आपको गसिते गसिते फिर रात को दर्वादा किट किट आया जब दरौादा खुला गया और हज़द सल्मान के बदद बिदन से जो खून बह्ता था तो हमारे नबि ये पाक सासा अबी मुबारगांखों से आस हुआ है का सल्मान तुझे कहा था ने कुछ कहना ने तुझे कहा था हाथ उठाना ने आज हज़र सल्मान ने का मेरे प्यारे नभी मेरे प्यारे नभी आज उसने बहुत अजीब बात कही हज़र सल्मान ने जो जुम्ला का सुना हज़र सल्मान ने का अला के रसूल अगर मुझे गाली देता मैं बरदाश करता मेरी माँ को गाली देता मैं बरदाश करता अरे मेरे बाप को गाली देता मैं बरदाश करता मुने पूरे खांदार को गाली देता बरदाश करता लेकिन उसने आथ की इज़त पर खमला किया और अल्ला के रसुल आज नहीं आइंदा भी होगा तो सल्मान आज उठाएगा सल्मान जाज ने सकता लेकिन नभी के खिलाफ आवाज नहीं सुन सकता मेरे प्यारों क्या मुहबत होगी मेरे प्यारों मुहबत का अंदाज़ा में और आप नहीं कर सकते हमारे नभी ने देखा कि सल्मान हमारे नभी ने अपना मुबारत हाथ बोलो बो सुभानाला बोलो सलमान के सर पर रखा क्या फरमाया सलमान एक बात बताओं हज़र सलमान तो जख्मों से चूर से का एल्ला कर रसुल बताए मुझे क्या करना का जाओ तेरे आखा को कहए दे के तुझे बेच दे और जो कीमत मांगे कबूल कर ले इसलिए के मुहम्मद तुझे खरीदने तयार हो चुटा है ओ, हदर्द सल्मान के बारे में लिखा ऐसा जोर का नारा मारा होगा या हदर्द सल्मान ऐसे हो सारा जखम खतम अर्यों वो सर भी जखमी है हाथ और पाउ जखमी है लेकर हदर्द सल्मान करें आप मुझे खरी देंग्ग है आप मुझे खरी देंगे अर्द सल्मान ने जोर से और लगाई है आप अल्ल्हा क्या над नसीमा खुलाए यहुसी की खुलामी से निकल Kend है और ताजदार-चुदा मदीना की खुलामी में आज़ाओंगा अब हदरत सल्मान बहुत इतने नान से कि अब तो सोधा ही हो गया अब तो कोई टेंशन ही नहीं सुबा सुबा हुई यहूदी के पास जाए का मुझे बेच दे यहूदी को का मुझे का कौन खरी देगा का मुहम्मद ररसूलल्ला का कितना देंगे ओ कितना देंगे यहूदी ने का अरे हदरत सल्मान ने का मेरे नबी ने यह नहीं का कि मैं कीमत बताओ तू कीमत बोलता जाएगा मुहम्मद आता करता जाएगा ओ यहूदी को मालूम यहूदी को मालूम कि जो बोलूँगा वो हो जाएगा इसलिए के हम यहूदी भी इतना तो जानते थे न कि यह मुहम्मद सही है अरे बो जानते थे कि नहीं अरे कुरान में लिखा कुरान में लिखा सारे यहूदी को मालूम था कि यह नभी है मगर मारे जलन के इमान कबूल नहीं करते थे बलके कुरान ने तो का यहूदी इतना नभी को पहचानते थे जैसे वो अपने बच्चों को पहचानते है अरे मेरे सामने मेरा बेटा आएगा तो मैं पहचानूँगा कि नहीं पहचानूँगा इतने बड़े मजमें में बेटा आपका आएगा बो आप पहचानोगे के नहीं पहचानोगे कुरान करीम में अल्ला ने दूसरे पारे में फरमाया कि यहुदीन हमारे नभी को ऐसा पहचानते थे जैसे अपने बच्चे को पहचानते लेकिन जो जलन थी जिसकी वज़ा से एमान कबूल नहीं करते थे यह कहां पर लिखा है अरे बोलो ने साथ में बोलो कुरान में कौन से बारे में अल्ला ने खरमाया अल्लजीन आतैनाहुमुल किताब यारिफोना कमा यारिफोना अबनाहुम अल्ला तबारग वताला फरमाते यहूदी को देखो यह इसाईयों को देखो यह हमारे नभी को ऐसा पहचानते जैसे अपने बच्चों को पहचानते है तो वो समझ गया यहूदी कौन खरीजने वाले है तो उसने सोचा है इसी बात कहूं कि जो मौम्मद से भी न होए और यहूदी में किया का, मालू। अए मैं कीमत बताउँगा तो तो दे देंगे यहूदी ने का ए, सलमान, चल मेरे साथ में चल अब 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 हदर सलमान है, भई, यहा कीमत बात करने है तो कीमत की बात ही नहीं हो रही वो यहूदी ले ग Ihr ले गा आज़ाद होना, मैं बेच दूँगा, तुझे बेच दूँगा लेकिन तुम जाके तुम्हारे मुहम्मद कहे दो तुम जाके तुम्हारे मुहम्मद को कहे दो कि ये जो जमीन है ने जमीन मैं तीन रात का मौका दूँगा, कितनी रात का तीन रात का मौका दोगा ये जमीन पर मुझे तीन रात में तीन सो खजूर के दरख चाहिए कैसे दरख खजूर के तीन सो खजूर के दरख चाहिए और हर खजूर पकी होना चाहिए कोई कच्ची नहीं होना चाहिए और तीन रात में ये होना चाहिए अगर ये हो जाता है तो तुम अजाद, नहीं होता है तो पड़े रहो मेरे गुलाम बनके मेरे प्यारो बताओ, क्या होगा मामला? बोगा कहकर चला गया, कौन चला गया? अलिए सब बोलो न, कौन चला गया? खदर्स सल्मान वो मैदन पे खड़े और सोच रहे इतना लंबा चोड़ा मैदन और तीन रात के अंदर यहां तीन सो खजूर के दरफ लगाना और खजूर का दरफ नहीं लगाना उस पर खजूर भी आनी चाहिए और खजूर भी पकी हुए होनी चाहिए حضرت سلمان فارسی जो इतने खुशते नारा मारा था कि मैं यहूदी की गुलामी से निकल कर मुहम्मत की गुलामी में चला जाओंगा वो वो सलमान फारसी वही जमीन पर बैठके रो रहे और कह रहे अल्ला क्या मेरे नसीब में नहीं कि मैं मुहम्मत की गुलामी करो इसलिए कि ये तीन रात का मामला है तीन सो खजूर के दरफ लगाना है और खजूर पकी होनी चाहिए और सब अच्छा होना चाहिए ए अल्ला ये मामला मेरी समझ में नहीं आता अधर सलमान फारसी वही बैठे अरे बो अधर सलमान फारसी थोड़ी जहर में अधर सलमान को ख्याल आया कि कमसकम नभी को जाके खबर तो करो भले ये मामला नहीं होगा मैं यहुदी का गुलाम रहूँगा लेकिन कमसकम नभी को खबर तो करो शाम का वक्त है सब बो शाम का ख़रती स्लमान फरसी रदी आल्लारी पूरे घम से भरे हुए अड़रती स्लमान फरसी अमारे आगा मोहम्मद रौसुलanten आगे असल की नमाज के बद Regent Salman करीब गए गर अला की रसुल का अच्छा आगे आगे यह ने हमारे नभी इंतिजार कर ले का सलमान आगे बदा बदा ओ यहुदी ने क्या कहा तुम्हारे आखा ने क्या कहा ताचे मैं कीमत चुगा कर मामला खतम करो حضرت سلمان فارسی نے آہستہ سے کہا اللہ کے رسول قیمت نہیں مانگی ایسا مانگا ہے وہ زمین بتائی زمین تین رات میں تین سو خجر کے درخت خجر پکی ہوئی اور یہ ہو نہیں سکتا میں تو صرف آپ کو بتانے کے لیے آیا میں واپس یہودی کی غلامی میں جاتا ہوں اللہ نے میرے مقدر میں آپ کی غلامی نہیں لکھی ہے میں یہودی کی غلامی کروں گا حضرت سلمان جانے لگے تو ہمارے نبی نے کہا بیٹھ جاؤ سب کہہ دو سبحان اللہ اور سلمان بیٹھ جاؤ ہو جائے گا اب حضرت سلمان فارسی بیٹھے ہیں اور حضرت سلمان فارسی اپنے دیماغ میں پلاننگ کرتے ہیں دیماغ میں پلاننگ کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صحابہ کو جمع کریں گے اور سب کو کہیں گے کلھ ہاری ہاتھ میں لے لو اور سب کو وہ زمین پر لے جائیں گے اور سارے صاحبہ من کے خدای کا کام کریں گے اور یہ خدای ہوگی اور خجر کے درخت لگیں گے حضرت سلمان فارسी सोच रहे लेकिन हमारे नभी ने किसी को बुलाया नहीं मगरिब की नमाज करी हो गए कौन सी जमाज करी हो गए मगरिब मगरिब भी हो गए उसके बाद में अल्ला कि रसुल अपने कामों में लगे हुए सहाबे किराम आ रहे जा रहे आप किसी को बुला इशा का वक्त हो गया इशा की नमाज भी हो गई अरे बोलो इशा की नमाज भी अब तो अब तो अदर सल्मान अरे टेंशन होगा के नहीं होगा कि अल्ला कर रसुल ने तो किसी को बुलाया नहीं आज पहली रात कल दूसरी रात फिर तीसरी रात और उसमें सारा मामला हल होना अब अधर सल्मान बेचे ने अरे मेरे दोस्तों रात का एक हिस्ता गुदर गया अब अधर सल्मान नहीं मत की का अला के रसुल वो खजूर के दरत लगाने है हम क्या करें अला के रसुल ने परमा मुहम्मद الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت سلمان بلو کون حضرت سلمان ہمارے نبی کی مبارک چادر کو لے کر آگے بڑے جارے بڑے جارے उस زمین پر آگئے جب حضرت سلمان उस زمین پر پہنچے ہمارے نبی سے فرمایا اللہ کے رسول मेरे माँ बापा पर कुर्बान ये زمین अरदर سلمان نے کہا اللہ کے رسول आप तो अकेले आए कैसे काम होगा اللہ کے رسول ने क्या फरमा वह चादर का है अई नरिदाही वह मेरी चादर का अरदर सلمان ने का اللہ کے رسول आपकी मुबारक चादर बच्छा दो उसे बच्छा दो वह लंबा चोड़ा मैदान ता सल्मान फरसी ने बच्छा दिया क्या फरमाया नम्या सल्मान सल्मान सो जाओ वह चादर बच्छा दी सो जाओ तो चाह लगा ने रसुल में सो जाओ तो चाह सो जाओ मैं भी सोने वाला हूँ लगा रसुल ने फरमा सो जाओ क्यों क्यों कान इदा नामा नफखा हदीश पाक में लिका जब हमारे नबी सूते थे तो हल्की हल्की करणाते की एक आवाज आती थी और हर आवाज से मुश्क की खुश्बू बाहर निकला करती थी हम लोग भी सोते न, खर्राटे, ओ कासिम, आते खर्राटे आते ना रात को, बीवी को पूछ ले न, खर्राटे मारता है कि नहीं मारता, इतने साल हो गया, अल्ला के बंदे को यह नहीं मालुम खर्राटे लेता नहीं लेता, लेकिन मेरे प्यारों, हमारे खर्राटे तो बहुत हो जा मैंने पहले भी आपको बता है South Africa अपाती ना सावेखा है लौसर अफरीका इसा हुआ मेरी पहली रात South Africa में एक भाई मेरे पीछे पढ़ा मुझाना कि मत करना कि मत करना अरे मुंद में बहुत पहले की बात बता था उंवर तो बुड़ा-बुड़ा में भी हो गया फिर उस जमाने में का खिद्मत की दरुट मैंने का बाई कोई खिद्मत की दरुट में साउथ अफरीक आया पूरा दिन सफर कर किया मुझे चैंट का नहीं मौला ना मैं आपके साथ सोगा मैंने का सो जा अब मेरे से पहले उसको नींडा गई और वो ऐसे खर्राटे मारे ऐसे खर्राटे मारे के बराबर पौने घंटे तक मैंने तो बरदाश किया फिर मैंने उसको उठाए जैसे उठाया रहा भी मुझे कहता बोला ना कोई खिद्मत मैंने का एक ही खिद्मत तू बाहर मैं अंदर इसके तेरा ये जेनरेटर कब बंदो तो जिसका पेट खराब होता है ना वो बहुत जोर-जोर के खर्राटे लेता और जिसके पेट में खाना घजम नहीं होता वो दोनों किसम के होते खर्राटा लेने वाला और ना लेने वाला सही तंदुरस आदमी वो होता जो हमारे नभी का तरीका है काना इदा नामा नफखा ह हमारे न्वी जब सोते थे, हल किसी आवाद आती थी, और जब आवाद आती थी, तो मूसे मुख की खुष्च्बू भी आया करती थी, हम आदर सलमान, हम वाके पर आ जाये, हदित स Alorss S university के चादर भी चाई, अरे, बोलो हमारे न्वी हदित सलमान सोईंगे, अर्षास में बोने सोईंगे उनका तो बहुत बड़ा मामला है आज़ाद होने का मामला हदर सल्मान के बारे में लिखा सुना हदर सल्मान के बारे में लिखा सोई नहीं क्यों अल्ला के रसुल को देख रहे हैं अल्ला के रसुल तो आराम कर रहे हैं पिर कभी यूं आसमान की तरफ देखते के कमज कम जिब्रेश दीखे तो सही कह एं अरब फरिशने आने वाले दीखे तो सही लेकिन हदर सल्मान कभी दे लेकिन वो भी तो ठके हुए थे जखमों से मुकमल चूर थे हधरत सल्मान, सुनना, हधरत सल्मान सो गए मेरे प्यारों आप सुने जैसी बाते हैं हदरते सल्मान फार्सी रदी आलाहु ताला नों फरमाते मैं सो गया फरमाते अनामनी अल्दी अनामरसूली उसी खुदा ने मुझे सुला दिया जिस खुदा ने मेरे पेगंबर को सुला दिया حضرت سلمان فارسی فرماتے آنکھ کھلی अंग کھلی ना حضرت سلمان فارسی فرماتے آنکھ کھلی अंदेरह था अरे उस जमाने में लाइड बल्ब तो कुछ नहीं था पूरा मैदान में अंदेरह था حضرت سلمان فارسی के आंग कुली करीब देखा अल्ला के रसुल नहीं है अज़र सल्मान फर्सी घबरा गए कि कहते हैं फजी तू फर्माते में घबरा गया कि अज़र सल्मान फर्सी फर्माते में उठा थोड़ा आगे गया तो देखा सजदे में मेरे नभी रो रहे हैं सच्दे में मेरे नवी रो रहे, तहजुत की नमाज पढ़ रहे अधर सलमान कहते है अलागी किसम इतनी शरम आई के गुलाम तो सो रहा है और आखा तहजुत पढ़ रहे लेकिन सुनना जैसे तहजुत की नमाज हो गई या सुनना जैसे ताजजद की नमाद हो गई अल्ला के रसुल ने पुझा, सलमान क्यों उट गए? मेरे दोस्तों, वो और होता तो कहता चलो, ताजजद पढ़ो क्यों उट गए? सलमान ने का, ला के रसुल आँके खुली, आप नमाज पढ़तें, मैं बैटा हूँ अल्ला के रसुल ने क्या फरमाया? वो यहोदी तुझे सोने नहीं देता मुहम्मत की गुलामी में चैन से सोचा सोचा सोचा, और क्या फरमाया? सुबह का वक्त होगा फिकर न करना मैं खुद तुझे उठा दूँगा मेरे दोस्तों हदर सल्मान फार्सी फर्माते मेरे नभी ने ऐसे प्यारे जुम्ले कहे मैं अपने बिस्तर पर आके लोट पोट होने लगा हदर सल्मान कहते है ऐसा रोया दूआ करो उस रोने के सदके में अल्ला मेरी और आपकी मगफिरत फर्माते हदर सल्मान फर्माते मैं मुसलसल रोता गया और रोते रोते कब मेरी आखे बंद हो गई सल्मान फार्सी फर्माते मुझे नहीं मालूँ लेकिन थोड़ा थोड़ा उजाला हुआ तब मेरे प्यारे मेभी ने बड़े प्यार से मुझे बेदर किया हदर सल्मान फर्माते मैं उठा मैंने अपनी आखों को मसला आखों को मसलने के बाद मैंने देखा तो मेरे नभी मुस्कुरा कर कहते है देख सल्मान जरा देख तो सही सल्मान حضرت سلمان فارسی فرماتے میں آگے گیا मेरे परवर्दिगार की खसम तीन सो खजूर के दरख लग चुके थे حضرت سلمان فارسی فرماتے तीन सो खजूर के दरख थे खजूर पकी है اور سلمان فارسی فرماتے ऐसी खजूर तो मैंने कभी मदीने में देखी नहीं ऐसी खजूर के मैंने मदीने में देखी नहीं अज़र सल्मान कहते हैं मैंने अल्ला के रसूर को पूछा अल्ला के रसूर आज तक मदीने में ऐसी अच्छी खजूर कभी आई नहीं अल्ला के रसूर ने फरमाया इस खजूर का नाम अजवा खजूर है अरे बोलो बो सुभान अल्ह जो आज भी सबसे ज़्यादा महेंगी मिलती है अल्ह के रसूल ने परमा आजवा खजूरे और ये वो खजूरे जो डायरेक अल्ह अल्ह डायरेक जन्नक से भेज रेता है ये वो खजूरे जो अल्ह डायरेक जन्नक से दे रेता बास अवद्द स्लमान फार्सी ने देखा और फिर उसके बाद में जो होना वो मेरे प्यारो वो यहूदी देपार किसके पार किसके पार मतीने में नहीं आए ये तो बिल्कुल नया वेपार है नया माने जो किसी के पास नहीं है पर अजब सल्मान फार्सी कहने लगे तू गिंता जा गिंता जा वो गिंते के तीन सो खजुड के दरख तो गए अजब सल्मान ने का मैं चला तो वो का कि यहूदी क्या कहता मनू यह मेरी जमीन है इसलिए कि कल तो कुछ नहीं था यह मेरी تا وہ تیری ہوئے کہ تیری اببہ کی ہوئے میں چلا تیری کہ تیری اببہ کی لیکن میں چلا اور اعضرت سلمان فرس سننا سننا عضرت سلمان فرسی کی خوشی کا پندازہ لگا وہ سلمان فرسی لمبے چوڑے گھٹے گھٹے خوبصورت کیا ہم خوش ہوں گے سیدھے ہمارے آقا صلی اللہ وآلہ وسلم کے دروازے پر پہنچے اور جا کر دروازہ کھٹ کھٹ آیا اور کہا اللہ کے رسول खुला मासिर हो गया अमारे नभी ने फर्माया अंदा हुरू लिवचिला जा अल्ला के वास्ते मैंने तुझे आज़ाद कर दी अल्ला के नभी ने फर्माया जा मैंने तुझे अल्ला के वास्ते आज़ाद कर दी कोई और होता तो आज़ादी क्या शौर मचाता, यह हमारे नभी के दर्वाजे को यू पकड़के बैठ गया, दर्वाजे के जो चौकट होती ना पकड़के यू और रोने लगे अल्ला की रसुल ने का जाओ जाओ तुम अजाद होगे, मदिने वालों को कहे दो तुम अजाद होगे किया परमयाँ, Anita अनला की रसुल क्या तुम को यह गुलाम पसंना झाला की रसुल ऑल्ला की रसुल रसुल ना चाता, जो जुमला का अजाद सिल्मान फार्थी ने क्या जुमला फर्मयाँ इंकान अधाद ही लबूदिया अधाद ही लबूदिया मैं मतीने में रहूँ आपका गुलाम बन कर रहूं जन्नत में आओं तो आपका गुलाम बन कर जन्नत में आओं अल्ला के रसुल बड़े खुश हो गए का सल्मान तुम गुलाम बनो ना बनो मैंने तो पहले ही कह दिया तुम मेरे हो और मैं तुमान अब सुनना मेरे दोस्तों, सलमान आजाद, अरे बहुलो सलमान, अब बहुत डरने की बात पर मैं आपको ला रहा हूँ, मेरे प्यारो जरा तवज्जु से सुनना, एक लंबा जमाना गुदर गया, बुलो एक लंबा जमाना, थो हदरत सलमान की शादी भी हो गई, बच्चे किसल्मान ने के भारी भारी बारी दाम में की बाता है। खजूर बेचता है, कि अभी मुझे पता चला, कि कई कई दिरहमों में जाके उसकी खजूर बिकती है, तो अल्ला के रसुल, आप बताओ, वो खजूर तो आई थी मेरे और आपके सद्के, भै खजूर तो आई थी मैं सोया था, आप सोये थे, आप मेरे प्यारे नभी आपके स जूर आई और आपके सद्के में मुझे आज़ादी मिली, तो हुआ आपकी वज़ा से, और कमाता हो, पैं कमाता, सुनना, जवाब सुनना, अल्ला के रसुल ने फरमया, सल्मान, गुजर जाने दे, कुछ दिन गुजर जाने दे, वो बाग का मालिक अल्ला तेरे को बनाने अज़्स भूरतों कि लूप है। अबी चोड़ी जमीन, अबी तो हदरत सल्मान ताज्जुब करे, आस्मान से हदरत जिब्राइल आए, बलो आस्मान से, और एक आयत कलीमा लेकर आए, लेकिन मेरे दोस्तों, यह आयत करीमा जो है ना, हदरत सल्मान को तो खुश-खुश ख़बर दे रही, लेकिन उसमें डरन का भी बड़ा पहलो है, वो आयत करीम आज भी कुरान में, बलो आज भी कुरान ने, चोथे पारे में, बलो कुंसे पारे में, अगर यादो मेरे साथ में पढ़ो, हदरत सल्मान फार्सी रदी अल्लाव ताज्जुब करने लगे, यह आल्ला के रसूल, इतनी बड़ी जमीन मेरी कैसे होगी, इतना बड़ा बाग मेरा कैसे होगा, वाजवा खजुर का मालिक मैं कैसे बनूगा, अगरत से जिबराई आए, आयत करीम आले कराए, वो तिलकल अयाम, नुदाविलुहा बैननात, यह आयत करीम अजब सहाबास पढ़ते तो रोते थे, क्यों इसमें अल्ल फरमातें, दो उगली के बीच में सब है, जितने दुनिया में है न, इंसान जिर्ना चरिंदे, दरिंदे, परिंदे, अल्ला चुहते हैं, मेरी दो उगली के बीच में इधर भी गुमाऊ, इधर भी गुमाऊ, उसे को फरमाया तिलकल ऐयाम नदाविनोहा बेन अनास अल्ला फर्माते मैं जो चाओं करू अरे सुबा का सेट होगा रात को नोकर बना दूँगा अरे सुबा का नोकर होगा रात को सेट बना दूँगा सुबा का घरीब होगा रात को अमीर बनाओंगा सुब़ का अमीर होगा, रात को घरीब बनाओगा सुब़ में इससाद बाला होगा रात को सली कर दूँगा और मैं डर डर के कहता हूँ सुब़ में इमान वाला होगा, रात होने से पहले इमान चेंड़ोगा अल्ला मेरी और आपकी हिपाँज़त फरमाए इसलós वो बाग तेरा होगा बो वो एक दिन वो बाग इतना वाकिया, कि अल्ला के रसूल, और सावा खड़े, और खेवर, खेवर के ओपर फता हुई, गोलो सुभान लल्ह, फता हुई, और सारे यहूदी जो है, सब के हातों में, कड़ी है, पाउ में बेडी है, सावा लाइन में खड़े, اللہ کے رسول بھی کھڑے صحابہ کرام بھی کھڑے सुनना मेरे प्यारे दोस्तों सुनने जैसी बात है اللہ کے رسول पाक صلی اللہ علیہ وسلم साहब करा मजमा खड़ा और सामने यहुदी है जिनके हातों में कड़िया है पाव में बेड़ी है सब के सब लाइन में खड़े और अल्ला के रसुल पाक साथ में आइलान फर्माया अईनस सल्मान अब आई देखो हमारे मज्में में सल्मान काई अज़स सल्मान आई लब्भाई या रसूल आई वो जो यहूदी था नहीं वो भी खड़ा हुआ है اللہ کے رسول نے فرمایا उनको पेचानते हो उनको पेचानते हो कौन है वो बोलो ने कौन है यहूदी है इनका कौन है अज़र सल्मान ने देखा क्या का मालूँ अल्ला की रसुल इसको नहीं पेचानो तो किसको पेचानो बहुत अच्छी तरह पेचानता और फिर सल्मान ने रोकर का अल्ला की रसुल मुझे बहुत मारा गया मुझे बहुत पीटा गया सुना जुम्ला सुना मुझे बहुत मारा गया मुझे बहुत पीटा गया अल्ला की रसुल आपको मालू मैं कैसा लहुलुआ में आपके दरवाजे पर आता था और दो रात तो मुझे कैसा पीचा आल्लागे रसली ने क्या वरमाया उनको बुलाओ वो यहूदी सामने आये कहा इसके पास जितनी जमीन है उसमें वो जमीन जिसमें हमने अज्वा खजूर के दरत लगा है एस सर्मान अच्पूरे मदूरे के सामने उस जमीन का मैं तुझे मालिक बना देता हो गए सल्मान मालिक हो गए फिर क्या फर्माए मालूम हमारे नबी ने इन्होंने तुझे मारा बहुत ना कहां बहुत मारा लगा बहुत मारा कहां कि तुझे जलील भी बहुत किया का बहुत जलील किया अधर यहूदी है इधर सल्मान है अधर जलील करो अधर सल्मान ने वो कोड़ा लिया अब सल्मान लंबे चोड़े हटे कटे जब कोड़ा हाथ में लिया मारने का इरादा किया कुर्बान जाओ सल्मान और यहूदी के दरमेन हमारे नभी आ गए बलो बलो सुछान आफ़े塑 लिया हमारे नभी आगे और कितने प्यार से फरमाया सल्मान हक है तुझे मानने का हक है युझे हक हैज्जे तु मार तुझे हक है जदू जलील कर लेकिन आज मेरी मुहबत में माफ कर दे अल्ला तुझे जन्नत नसीब कर दे ऐस सल्मान मैं दरम्यान में आ गया इस सिफारिश करने के लिए आया है मुझे मालू में इनों ने तुझे बहुत मारा है मुझे मालू में पांसो पांसो आद्मियों को लेकर तुझे मारा और आल्लाने तुझे हर मक्त बचाया लेकिन ऐसल्मान आज मेरी मुभबत में माफ कर दे मेरे प्यारे दोस्तों हद़त सल्मान ने वो कोड़ा यू जमीन पर लखा हाँ यहोड़ा जमीन पर रखा अल्ला के रसुल के गले लगे और जाके यहूदी के गले लगे जब वो यहूदी के गले लगे तो यहूदी ने जोर से कहा अश्हदु अल्ला इलाह इल्लाह वाश्हदु अन्न मुहम्मद रसुल अल्लाह जब कल्मा पढ़ा पूरे मजमे में सन्ना ना सल्मान कहते लगे तू ने कल्मा पढ़ा अंतकराता खली मतंतीबा तू ने कल्मा पढ़ा जिनों ने सिंदगी पर मेरे नभी की बुराई की तू ने कल्मा पढ़ा तो पैदा करने वाला खुदा कितना रहमान रहीम होगा उसी के नाम पर मैंने कलमा पढ़ लिया उसी के नाम पर मैंने कलमा पढ़ लिया